Hi guys, welcome to my YouTube channel Engineers Stop. तो आज के इस वीडियो में मैं UGC net में कुछ पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करूंगी जो मैंने Data Structure से उठाए हुए हैं। ठीक है, इसमें सिर्फ और सिर्फ जो मैं पाँच छः क्वेश्चन डिस्कस करने वाली हूँ वो आपको Data Structure से ही रिलेटेड मिलने वाले हैं। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको फर्दर जो वीडियोज़ आने वाली हैं उनके लिए नोटिफिकेशन मिलती रहे। Okay, so let's start. First question is related to stack. Okay, given an empty stack, after performing operations push 1, push 2, pop, push 3, push 4, pop, pop, push 5, pop, what is the value of top of the stack? ठीक है, तो जैसा आप लोग जानते हैं कि आप स्टैक में दो तरह के ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं, पुश एंड पॉप। ठीक है, तो हम इसे परफॉर्म करके ही देखते हैं। जो आपके पास जो टॉप होता है वो अभी जो रिसेंटली एलिमेंट इंसर्ट हुआ है बस उसको वो पॉइंट करता रहता है। ठीक है, और ये आपका जो स्टैक है लीफो कंसेप्ट पे काम करता है। देखते हैं कैसे इसको हम स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म करेंगे। पुश का मतलब होता है इंसर्शन एंड पॉप का मतलब होता है डिलीशन। तो सबसे पहले हमें मिला push one and then push two, ये दोनों को करते हैं। पुश का मतलब इंसर्ट, तो सबसे पहले हमने क्या किया, स्टैक में वन को रखा। सेकंड क्या आया, पुश टू। पुश का मतलब हमने फिर से क्या किया, टू इंसर्ट कर दिया। ठीक है, पुश का मतलब होता है इंसर्शन, तो वन एंड टू आ गए। इसके बाद क्या आया, पॉप। तो अभी जो टॉप है करेंटली कौन इंसर्ट हुआ है, टू। ठीक है, तो टॉप हमारा किसको पॉइंट कर रहा है, टू को। और पॉप करने पे जिस एलिमेंट को आपका टॉप पॉइंट कर रहा है वही एलिमेंट डिलीट होगा। मतलब जैसे ही पॉप ऑपरेशन परफॉर्म होगा ये टू आपका डिलीट हो जाएगा। इसके बाद फिर से क्या होगा, push three and push four. अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री एंड फोर। अभी आपका जो टॉप है वो इसको पॉइंट कर रहा है फोर को। इसके बाद क्या कह रहा है, दो बार पॉप ऑपरेशन परफॉर्म होना है। ठीक है, तो दो बार पॉप ऑपरेशन परफॉर्म होना है, मतलब एक पॉप से फोर डिलीट हो जाएगा और अगला वाला जो पॉप आपका अप्लाई होगा या परफॉर्म होगा तो आपका थ्री डिलीट हो जाएगा। मतलब आपके स्टैक में फिर से क्या बचेगा, वन ओनली, राइट। अभी तक हमने यहाँ तक ऑपरेशंस को परफॉर्म कर लिया है। ठीक है, then अब हमारे पास जो स्टैक है इसमें सिर्फ वन बचा हुआ था। अब फिर से ये क्या कह रहा है, पुश फाइव, तो यहाँ पे फाइव इंसर्ट हो जाएगा और अभी टॉप पोजीशन पे कौन है, फाइव। ठीक है, और इसके बाद क्या परफॉर्म होना है, पॉप। फिर से पॉप होगा, मतलब ये आपका फाइव डिलीट हो जाएगा और अभी फिर से आपके स्टैक में कौन बचेगा, वन। और इसका मतलब जो आपका टॉप है वो किसको पॉइंट कर रहा होगा, वन को। ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, what is the value of top of the stack. तो अभी टॉप में क्या बचा है, क्योंकि हमने जितने भी पुश ऑपरेशन परफॉर्म किए उसके बाद हमने पॉप पॉप किया, तो लास्ट में हमारे पास सिर्फ और सिर्फ टॉप एलिमेंट क्या बच रहा है, one. So answer will be D. ठीक है, तो करेक्ट आंसर इज डी, मतलब ऑप्शन वन, मतलब जिसका आंसर आपको वन मिल रहा है यही आपका सोल्यूशन है। ठीक है, तो आपको स्टैक का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए तभी आप इसको परफॉर्म कर पाएंगे। पुश का मतलब है इंसर्शन एंड पॉप का मतलब होता है डिलीशन। ठीक है, और टॉप हमारा एक ऐसा पॉइंटर है जिसकी हेल्प से हम इंसर्शन एंड डिलीशन को परफॉर्म करते हैं। ठीक है, जब हम पुश करते हैं टॉप को टॉप प्लस वन कर देते हैं, top is equals to top plus one, और जब हम पॉप करते हैं तो कह देते हैं top is equals to top minus one. इसी तरीके से हम एलिमेंट्स को इंसर्ट एंड डिलीट करते हैं। ठीक है, अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। For any B tree of minimum degree T greater और equal to two, every node other than the root must have at least keys and every node can have at most dash keys. ठीक, तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि अगर आपको कोई बी ट्री गिवन है, ठीक है, बी ट्री आपको अगर गिवन है जिसकी हमने क्या कहा मिनिमम डिग्री जिसका T is greater equal to है, ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है रूट नोड के अलावा जो बाकी जो इंटरनल लीव्स होती हैं, ठीक है, आपके पास रूट के अलावा जो बाकी नोड होते हैं, ठीक है, वहाँ पे आप मिनिमम कितने की रख सकते हैं, मतलब एक नोड में मिनिमम कितने एलिमेंट को रख सकते हो और एक नोड में आप मैक्सिमम कितने एलिमेंट्स को रख सकते हो, ये आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है और ये आपके UGC net में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, तो अगर पहले आपने कभी बी ट्री पढ़ा हुआ है तो उसके लिए आपको फॉर्मूला बताया जाता है कि इफ़ आ, अगर आपको टी गिवन है, T that is degree of degree for the node, ठीक है, तो आपको ये बताएगा कि किसी भी आपके नोड में मिनिमम कितने कीज़ हो सकते हैं एलिमेंट। कीज़ का मतलब एक नोड है जैसे वन टू थ्री, इसका मतलब इसमें कितने कीज़ हैं, तीन की है। अगर मैं इसको कर दूं फाइव तो इसका मतलब इसमें कितने कीज़ हो गए, फोर। ठीक है, तो इसका मतलब मिनिमम एक नोड में कितने एलिमेंट होंगे और मैक्सिमम कितने एलिमेंट होंगे। ठीक है, तो इसके लिए आपके पास जो सॉल्यूशन होता है that is C option T minus one and two T minus one, मतलब मिनिमम एलिमेंट कितने होंगे T minus one and maximum elements या मैक्सिमम की कितने हो सकते हैं टू टी माइनस वन। ठीक है, so this is the answer option C. Okay, अब हम आते हैं given two sorted list of size M and N respectively. आपसे कहा जा रहा है कि आपके पास दो सॉर्टेड लिस्ट है एम एंड एन से, जैसे मैंने ये ले लिया एम और एन, ठीक है। तो the number of comparisons needed in the worst case by the merge sort algorithm. Merge sort algorithm में आप अगर वर्स्ट केस के बारे में बात करें तो इन दोनों को मर्ज करने के लिए, ठीक है, कितने कंपैरिजन करने होंगे। मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम इन दोनों लिस्ट को सॉर्टेड ऑर्डर में मर्ज करने के लिए कितने मैक्सिमम, कितने मैक्सिमम कंपैरिजन्स करेगा। वर्स्ट केस मतलब मैक्सिमम कितना हो सकता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है M plus N minus one comparison will be required. और अगर बेस्ट केस की बात किया जाए तो it will be maximum of M comma N. अगर दो आपके पास लिस्ट है of size M and N, तो अगर कहा जाए बेस्ट केस में कितने कंपैरिजन होंगे तो ये हो जाएगा maximum of M comma N. और क्योंकि इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वर्स्ट केस में कितना आप कंपैरिजन करोगे, that will be M plus N minus N one, sorry M plus N minus one. Okay, next is <clears throat> आपसे कहा जा रहा है कि match the following with respect to the programming languages, ठीक है। तो आपको अगर कंप्यूटर के लैंग्वेजेस का बेसिक आइडिया है एंड ऑब्वियसली अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप computer science फील्ड से हैं, तो आपको इन लैंग्वेजेस के बारे में बेसिक्स पता होंगे, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि आपको इसे मैच कराना है, ठीक है। मैच कराने के लिए आपको ऑप्शन गिवन है, मैंने ऑप्शंस नहीं लिखे हैं, ठीक है। हम डायरेक्टली इसे मैच करा देते हैं। स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज, स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज आपका कौन सा है? इट्स पास्कल, ठीक है। एंड ऑब्वियसली जावा आप सभी बहुत अच्छे से अवेयर होंगे कि object oriented language is Java, ठीक है। जावा यहाँ हो सकता है या फिर आपको सी प्लस प्लस दिया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्या है, non structured language. Non structured language is Fortran, ठीक है। अच्छा, स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज में पास्कल के साथ आपको सी लैंग्वेज भी मिल सकती है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या आता है, interpreted programming language. Interpreted programming language का ऑप्शन आपको जो एक रिमेनिंग बच रहा है that is basic. तो आप करेक्ट मैच क्या आ रहा है, structured language Pascal, non structure is Fortran, object oriented language is Java and interpreted language is basic. Okay, अब यहाँ पे और क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज में, जैसा मैंने बताया पास्कल कभी-कभी हो सकता है आपको सी लैंग्वेज दे दिया जाए, ठीक है। और नॉन स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज में आपको फोर्ट्रान दिया हुआ है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के केस में it could be C Java और C plus plus C plus plus is also a object oriented programming language. Interpreted programming language, इसमें आपको कभी बेसिक मिल जाएगा, कभी आपको यहाँ पे लिस्प भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये आपका सॉल्यूशन हुआ। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको बहुत मिलते हैं आपको मैच कराने के लिए कि आपको अलग-अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के टाइप दे दिए जाएंगे और उसको आपको उस लैंग्वेज से मैच कराना होगा कि कौन इससे बिलोंग करता है, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is related to insertion sort. So you have to sort a list L, ठीक है, लिस्ट का नाम दिया गया है L, consisting of a sorted list followed by a new random elements. Okay, which of the following sorting method would be most suitable for such a task. आपको एक तरह से ये कहा जा रहा है कि आपको एक लिस्ट एल गिवन है, ठीक है, जिसका कुछ पार्ट पहले से शॉर्टेड है और कुछ रैंडम एलिमेंट्स बाद में इसके ऐड कर दिए गए हैं, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ऐसे केस में जब आपका जो शॉर्टिंग मेथड है, कौन सा शॉर्टिंग मेथड ऐसा है जो ये डिवाइस, अ, दो पार्ट में डिवाइड करके चलता है लिस्ट को, एक जो शॉर्टेड वाला है, दूसरा अनसॉर्टेड, ठीक। तो इसका करेक्ट आंसर है इंसर्शन सॉर्ट। इंसर्शन सॉर्ट कैसे क्या करता है काम, आपके पास जो भी लिस्ट होती है ये क्या करता है, शॉर्टेड एंड अनसॉर्टेड को अलग-अलग कर लेता है और उसके बाद जो अनसॉर्टेड एलिमेंट्स हैं उनको करेक्ट पोजीशन पे इंसर्ट करता है। That's why name is insertion sort. Okay, तो इसका करेक्ट आंसर है इंसर्शन सॉर्ट, ठीक। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A full binary tree with N leaves contain how many nodes. कौन कौन सा ऑप्शन, पहली चीज़ तो आपको ये पता होना चाहिए कि फुल बाइनरी ट्री क्या होता है। तो बाइनरी ट्री जिसके पास, अ, मैक्सिमम दो चाइल्ड हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, फुल बाइनरी ट्री की बात हो रही है, तो मतलब ऐसा ट्री जिसके सभी चाइल्ड हो, मतलब हर एक नोड के दो चाइल्ड होंगे, ठीक है, and all the leaf node should be at the same level. जैसे ये हमारा लीफ नोड है तो all leaf node should be at the same level, ठीक है, ये कंडीशन है फुल बाइनरी ट्री की। तो आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं कि अगर N number of leaf node हैं तो टोटल नोड कितने होंगे। तो आप अलग-अलग एग्जाम्पल लेके इसे सेट कर सकते हैं। जैसे मैं एक सबसे छोटा एग्जाम्पल लूँ, this is a full binary tree, ठीक है। तो अगर मैंने कहा यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, लीफ नोड क्या है, टू, तो n is equals to two, तो अ, ये क्या कह रहा है, full binary tree N leaf contain कर रहा है, टोटल नंबर ऑफ नोड उस बाइनरी ट्री में कितने होंगे, एन नोड्स, तो ये वाला ऑप्शन तो यहीं पे कट हो गया, ठीक है। अब टू की पावर एन नोड, टू टू ज़ा फोर, मतलब ये ऑप्शन भी कट हो गया। अब हमारे पास बचा लॉग एन बेस टू, तो लॉग बेस, अ, टू बेस टू, ये भी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। तो एक सिंपल सा हमने एग्जाम्पल लिया था फुल बाइनरी ट्री का, जिससे हमें क्या आंसर मिल रहा है, option number C, two N minus one, two two जा four minus one that is three, और जैसा कि आपको एग्जाम्पल में दिख भी रहा है। अच्छा, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं।
Let's see. लेकिन हमने सबसे छोटा एग्जाम्पल लेके इसको प्रूव कर दिया कि answer should be two n minus one nodes. ठीक है, total number of nodes with n leaf full binary tree will be two n minus one. एक और example, like this is a, अभी ये फुल बाइनरी ट्री नहीं है क्योंकि leaf nodes are not at same level. अब हमारा ये बन गया फुल बाइनरी ट्री। अब यहाँ पे एन की वैल्यू क्या बन गई, 4। ठीक है, तो चेक करते हैं क्या इस फार्मूला पे ये नंबर ऑफ नोड्स सही आएंगे। टू एन माइनस वन मतलब two into four minus one, that is four two जा eight minus one seven. Let me count, क्या सेवन नोड्स हैं, two two four five six seven. So this one is correct answer, right. So question repeat हो गया है, I am sorry for that. तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब चैनल को करना ना भूलें। Thank you for watching, thank you so much.